सो, इस पैक को बनाने के लिए हमें चाहिए रहेगा एक चम्मच बेसन, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है इस पैक के लिए। एंड then हमें चाहिए राइस पाउडर स्क्रबिंग के लिए, क्योंकि हमें उपटन है तो हमें स्क्रबिंग चाहिए रहेगी। Then मैं ले रही हूँ थोड़ा सा चंदन का पाउडर, अगर आपको ये सूट करता है तो ही लेना। एंड then मैं ले रही हूँ थोड़ी सी मुल्तानी मिट्टी, आप इसमें ऑरेंज पाउडर भी डाल सकते हैं स्क्रबिंग के लिए। Then मैंने इसमें डाला है हल्दी, थोड़ा सा हल्दी उपटन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड जितना हो सके आप जो बहुत ही ऑर्गेनिक हल्दी होती है वो लीजिए उपटन के लिए। Then मैंने इसमें डाला था फिगारो ऑयल, जो कि बहुत अच्छा होता है, ऑलिव ऑयल। Then आप इसमें डालेंगे थोड़ा सा रोज़ वाटर, एक अच्छा सा फ्रेगरेंस देने के लिए है, नथिंग एल्स, क्योंकि बहुत से लोगों को उपटन थोड़ा सा लगता है कि स्मेली सा लगता है किसी किसी को, that's why. वैसे चंदन पाउडर भी हमने डाला ही है इसमें, तो बहुत अच्छी सी खुशबू आने वाली है। Then next important चीज़ है, जो आप वाटर इसमें डालेंगे तो वाटर आप uh, थोड़ा सा वार्म वाटर लीजिए, ताकि जो आपका उपटन है ना काफ़ी अच्छा बनता है, मॉइस्ट सा बनता है इससे, एंड आपको स्क्रबिंग करने में दिक्कत नहीं होती है। Then हम इस पूरे मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिए जो हम मिक्सचर बना रहे हैं ना उसमें हमें बहुत ज़्यादा वाटरी नहीं चाहिए, हमें एक अच्छी सी कंसिस्टेंसी चाहिए जिसको लगाने के बाद हमारी जो स्क्रबिंग है वो अच्छे से हो जाए, because ubtan का मतलब ही ये है कि हम उसको स्क्रब करने वाले हैं एंड ये हमारी सारी डर्ट निकाल देगा, हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करेगा। सो uh, uh, इस वजह से मैंने इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल अच्छी सी उपटन वाली रखी है, तो आप इसका ध्यान रखना। फेस को अच्छे से क्लीन कर लिया है पहले मैंने, आ, बिल्कुल कुछ एक फेस वॉश से क्लीन कर लिया है, ये ज़रूरी स्टेप है, सो do it. And अगर आप ये उपटन खुद से लगा रहे हैं तो आप इस तरीके से इसे अच्छे से इवनली लगाने के लिए एक स्पैचुला यूज़ कर सकते हैं। फेस मास्क लगाने वाले ब्रश आते हैं, आप वो यूज़ कर सकते हैं। सो, इस तरीके से आप अप्लाई करेंगे। एंड अगर आप किसी और से उपटन करवा रहे हैं तो वो तो फिर आपको हाथ से करेंगे। एंड अच्छे से पूरी बॉडी, आप इस पैक से पूरी बॉडी का उपटन भी करा सकते हैं। मैं सिर्फ फेस पे दिखा रही हूँ, तो आप अपनी पूरी बॉडी उपटन, हैंड, लेग्स पूरे अच्छे से इसको लगा के आप इसका अच्छे से स्क्रबिंग कर सकते हैं। सो, इस उपटन को जो मोस्टली क्वेश्चन आता है कि हम अंडर आइज़ लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते हैं, तो आप डेफिनेटली इसको अपने अंडर आइज़ में लगा सकते हैं, ये टोटली सेफ़ है। एंड अगर किसी की स्किन अगर बहुत ज़्यादा ड्राई होती है तो आप राइस पाउडर स्किप करना, क्योंकि राइस पाउडर जो है ना स्किन को ड्राई करता है।
तो आप इसको अवॉइड कीजिए। एंड अगर बहुत ज़्यादा ड्राई है तो मैं रिकमेंड करूँगी आप इसमें मलाई डालिए, इस उबटन में बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। तो मैंने इस पूरे पैक को लगा लिया है एंड अब मैं इसको सूखने दूँगी। सूखने में इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी हमने ऐसी रखी है। अगर आपने वाटरी कंसिस्टेंसी रखी है तो फिर ज़्यादा टाइम लगेगा। देन इसके बाद ना हमें ऑयल चाहिए। ऑयल आप फिगारो ले सकते हैं, अगर आपको सरसों का सूट करता है तो वो भी ले सकते हैं। फिगारो ऑयल काफ़ी अच्छा रहता है स्किन के लिए, आपकी स्किन को ब्राइटर भी बनाता है। तो अब मैंने क्या किया ना, हैंड में थोड़ा सा लेके इसको अच्छे से डैप डैप इस तरीके से पूरे फेस पे कर लिया एंड अब मैं इसे अच्छे से स्क्रब कर दूँगी। अब मैंने ना नीचे पेपर बिछा दिया है ताकि <laughs> जो पूरा मटेरियल है ना वहीं पे गिरे। सो, अगर आप भी मेरी तरह इस तरह से कर रहे हैं ना तो पेपर ज़रूर बिछा लेना, नहीं तो मम्मी डांटेगी। सो, इस तरीके से मैंने सारी स्क्रबिंग कर ली है ना। आप चमक देख रहे हैं स्क्रबिंग करते वक्त ही कितनी प्यारी चमक आ रही है फेस पर। सो गाइस, इस तरीके से आपको पूरा अपना फेस पैक निकाल देना है। आप चाहें तो इसको निकालने के बाद ऐसे ही छोड़ सकते हैं एंड कुछ टाइम बाद आप नहाने जा सकते हैं। एंड सपोज़ कि आपको फेस धोना ही है तो धो लीजिएगा, जैसे मैंने यहाँ पे धो दिया है। एंड ये आपको दिखाने के लिए वैसे मैं इसको रहने देती हूँ थोड़ा सा, इसमें जो मॉइस्चर रहता है ना हमारे फेस पे रहना चाहिए। अब इसके बाद आप अगर आपको स्किन ड्राई लग रही है तो आप मॉइस्चर ज़रूर करें। मैं यहाँ पे रोज़ वाटर लगा रही हूँ एंड इसके बाद आप चाहे तो एक अच्छा सा मॉइस्चराइज़र अपने फेस पे लगा के छोड़ सकते हैं और कुछ भी हार्श मत लगाइएगा फेस पे। आप इसको हफ्ते में दो से तीन बार कर सकते हैं। डेली डेली मैं रिकमेंड नहीं करूँगी, बट दो तीन बार हफ्ते में चलेगा। So I hope this video was helpful to you. Bye.